Pakistan Air force के जो मिलिट्री बेस है उस पर काफ़ी बड़ा आतंकी हमला हुआ है, जिसके कारण जो कई सारी कैजुअलिटी है वो देखने को मिली है। और उसमें जो एरोप्लेन है यानी जो एयरक्राफ्ट है वहाँ पे उसको भी डैमेज किया गया है जो टेररिस्ट है। और ये जो टेररिस्ट अटैक हुआ है इसमें नाइन टेररिस्ट शामिल थे, जो कि पाकिस्तान आर्मी द्वारा उनको न्यूट्रलाइज कर दिया गया है। जो नाइन टेररिस्ट है उनके द्वारा एयरबेस में घुसने के लिए जो सीढ़ी है उसका यूज़ किया गया था। पाकिस्तान आर्मी का कहना है कि तीन आतंकवादी को तो पहले ही शूट आउट कर दिया गया था और बाद में जो सर्च ऑपरेशन है उसके बाद में जो छः आतंकी बचे हुए थे उनको भी मार गिराया है। ये पाकिस्तान का मैप है और इसमें आप कई सारी जो प्रोविंस है उसको देख सकते हैं। उसमें से एक ही प्रोविंस है जिसमें हम बात करते हैं पंजाब। पंजाब में ही जो मियांवाली एयरबेस है वहाँ पड़ता है, जहाँ पे हाल ही में जो आतंकवादी है उनके द्वारा अटैक किया गया है, जिसकी वजह से जो पाकिस्तान के 19 सोल्जर हैं उनकी डेथ हो चुकी है। पाकिस्तान मियांवाली एयरबेस पर जो अटैक हुआ है उसकी जिम्मेदारी तहरीक जिहाद द्वारा ली गई है। तो आप ये आर्टिकल देख सकते हैं जिसमें तहरीक जिहाद द्वारा क्लेम किया गया है कि उसके द्वारा ही जो अटैक है वो कराया गया है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि तहरीक जिहाद है वो क्या है। तो ये एक नया संगठन है जिसकी जो स्थापना है 24 फरवरी को हुई थी और इसका जो फाउंडर है वो मुल्ला मोहम्मद कासिम है, जिसको उनके द्वारा अपना जो सरगना वो बना लिया गया था। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस प्रकार की जो वीडियो है fact affairs चैनल पर रेगुलर मिलती रहे और आप किसी भी टॉपिक को मिस ना कर पाएँ। So please do subscribe fact affair channel. और इस प्रकार की वीडियो जानने के लिए आप हमारे चैनल को भी विजिट कर सकते हैं, जिस पर आपको कई सारे टॉपिक पर वेरियस वीडियो मिल जाएंगी। So please do subscribe fact affair channel. Tehreek Jihad एक नया संगठन है, लेकिन फिर भी उसके द्वारा इतना बड़ा आतंकी हमला कर दिया गया पाकिस्तान में। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो पाकिस्तान है वहाँ पर जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है कितनी पावरफुल होती जा रही है और लगातार इनके द्वारा जो पाकिस्तान है वहाँ पे हमले किए जाते हैं। क्योंकि इससे पहले जब ईद हुई थी तो तब भी वहाँ पे जो अटैक हुआ था और कई सारे जो लोग हैं उसमें मारे गए थे। पाकिस्तान में कई सारे जो टेररिस्ट ग्रुप है वो पाए जाते हैं जो कि काफ़ी पावरफुल हैं और पाकिस्तान की जो आर्मी है और पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उनको हमेशा सपोर्ट करती है इंडिया पे अटैक करने के लिए। लेकिन हाल ही में ये देखा गया कि उनके ही द्वारा जो पाकिस्तान है वहाँ पे अटैक कराया जा रहा है, जिसके कारण जो कई सारे लोग हैं, जो निर्दोष लोग हैं वो इसमें मारे जा रहे हैं। तो ऐसे जो संगठन है जिसमें हम बात करते हैं तहरीक तालिबान हो गया, लश्कर तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन, ऐसे कई सारे संगठन हैं जो पाकिस्तान से ऑपरेट करते हैं और इंडिया में भी वो अटैक करते हैं, साथ ही साथ जो पाकिस्तान है वहाँ पर भी अटैक करते हैं। ज़्यादातर जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उनका जो बेसिस है या हेड क्वार्टर है, हम बात करते हैं या तो वो बलूचिस्तान में है या फिर खैबर पख्तूनख्वा में है, क्योंकि ये ऐसे इलाके हैं जो ट्राइबल इलाके में आते हैं और इनका जो ज़्यादातर कॉन्टैक्ट है वो अफगानिस्तान तालिबान से है और इनकी विचारधारा भी एक दूसरे से मेल खाती है। एक ही दिन में पाकिस्तान में तीन बड़े आतंकवादी हमले हुए हैं, जिसके कारण जो उसके 19 सोल्जर हैं उनकी डेथ हो जाती है। एक तो खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है, दूसरा बलूचिस्तान में और जो तीसरा है वो पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के मियांवाली एयरबेस पे हुआ है। तो आप ये आर्टिकल देख सकते हैं जिसमें आर्मी कॉन्वे पे ग्वादर पोर्ट पे जो टेररिस्ट अटैक हुआ है, जिसके कारण दो सोल्जर की डेथ हो जाती है और साथ ही साथ जो नाइन सोल्जर है वो मार्टियर हो जाते हैं एक सुसाइड अटैक में।
Pakistan के इस टाइम के जो पीएम है अनवर उल हक, उनके द्वारा भी रिएक्ट किया गया है। उनके द्वारा कहा गया कि जो Pakistan Air force है उसके द्वारा जो अटैक है उसको रोक दिया गया है और जो भी Pakistan की सिक्योरिटी पे हाथ डालेगा उसको इसी प्रकार का जो रेजिस्टेंस है वो देखने को मिलेगा। शहबाज शरीफ द्वारा भी एक पोस्ट की गई है जिसमें उनके द्वारा कंडेम किया गया है और उनका कहना है कि ये सैल्यूट है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को जिनके द्वारा जो एक्शन है वो किया गया और प्रिवेंट किया गया इस प्रकार के जो अटैक को, जिससे और ज़्यादा जो कैजुअलिटी है वो देखने को मिल सकती थी। इसी प्रकार का इंडिया में भी एक अटैक हुआ था जिसको हम पठानकोट एयरबेस नाम से जानते हैं। तो Pakistan को समझ में आ चुका होगा कि जो अपनी मेडिसिन है उसका स्वाद कैसा होता है, इसलिए जो Pakistan है उसको सभी ग्रुप पे बैन लगा देना चाहिए और जितने भी उनके लीडर है उनको जेल में डाल देना चाहिए। अगर Pakistan सच में इस प्रकार के जो अटैक है उससे बचना चाहता है तो उसे ऐसा करना ही होगा। So that is the end of the video. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। So please do subscribe fact affairs channel.